हाई एब्रिवन कैसे हूँ आप लोग दोस्तों फेस्वस स्किन केर का फस्टेप है जो हमें चाहिए ही चाहिए इसके विना स्किन केर सुरू ही नहीं हो सकता और अगर यह पॉर्फेक्ट हो गया तो इसकिन का बहुत सारा प्रॉब्लम सॉल्ब हो सकता है बट इतने सारे फेस स्किन केर का कितना इंपोर्टेंट हिस्सा है इसकिन केर ब्रैंड्स को भी पता है और साथी में यह भी पता है हम पब्लिक कितने भोले है इसलिए आए दिन इंडियन मार्केट में निव फेस्वस आई मीन टट्टी लॉंच होता ही रहता है तो इसलिए आज मैं प्लम ग्री कiszवास का कॉंपेर करूंगी और दीखूंग भी evolus पॉरफेक्ट नेडिटमं माइज ko नहीं या दोनुहिं प्रिहव से या एक भी नहीं और देर ना करते हुए ऊंसनी करते हूं करना तो शुरू करते हैं हमिसा की तरफ प्राइस से दोस्तो प्लंग ग्रीन टी फेस्वास का प्राइस है 75 ml का 276 रूपीज और गुडवाइब ग्रीन टी फेस्वास का प्राइस है 120 ml का 156 रूपीज तो दोस्तो प्राइस वाइस डेफिनेटली गुड़बाइब ग्रीन टी फेस्वस वीनर है और एमजून चोईस प्रोड़क्ट भी गुड़बाइब ही है तो इसको मिलता है वन पॉइंट इसके बाद देखते हैं दोनों ने कितना फेका है यानि किया क्लेम किया है और सबसे पहले गुड़बाइब का देखते हैं इसके मताबिक एफेस्वस स्किन से डर्ट को क्लीन करता है डेड़ी स्किन को रिमूब करता है और इसकिन को फ्रेस रखता है देन इसमें ग्रीन टी है और ग्रीन टी एंटी ओक्सिडेंट से भडा हुआ है एंड इसका बहुत सारा benefit है जैसे aging को slow करता है skin irritation को reduce करता है agnes से fight करता है एंड skin को moisture भी provide करता है इसका मतलब भी बहुत ही अच्छा है then a face was dry skin के लिए suitable है and also all skin type के लिए भी और साथी में ये mineral और paraben free है वाँ क्या claim किया है इसने इसके बाद देखते प्लंप ने क्या claim किया है इसके मताबिक ये natural mild face was skin को deeply clean करता है then इसमें भी green tea है और green tea का बहुत सारा फाइदा है ये हमने पहले ही जान लिया है और इसमें glycolic acid का भी use हुआ है जो इस skin को brighten करता है और प्लंप का a face was oily and acne prone skin के लिए suitable है good wipe ने ज्यादा better claim किया है तो good wipe को मिलता है 1 point so good wipe का total point हो गया 2 and plump का 0 so इसके बाद देखते हैं दोनों का ingredient list और सबसे पहले plump का इसमें यूज हुआ है aqua, acrylate copolymer, sodium lither sulfate, glycerin, cocomida propyl b10, cocomida dee d, triethanolamine, green tea extract, glycolic acid, cellulose based, phenyxthanol, sodium gluconate, ethylohexyl glycerin, fragrance and color ये क्या है सच में ये क्या है दोस्त इसमें सिर्फ एक ही natural ingredient है बट इसका नाम है plump green tea face was जो नहीं होना चाहिए था आप लोगों को नहीं लगता इसके बाद देखते हैं good wipe का ingredient list इसमें यूज हुआ है purified water क्यूकामिस सतीभास यानी के खीरा, polysorbate 20, glycerize glabra extract यानी के लिकोरिस, मूरास alba extract यानी के मौलबेरी, क्वी छेजल extract, penex thanol, sodium benzoid, potassium sorbet, rosa centifolia extract यानी के गुलाब, इसके बाद apple extract, neem extract, tulsi extract, green tea, perfume and color तो दोस्तो इसमें बहुत सारा natural ingredient का यूज हुआ है, सो चले चलते हैं compare के result के ओर दोस्तो प्लम face was में एक natural ingredient के इलाबा सभी chemical ingredient है और सभी का कम जदा side effect है skin में, और प्लम के मुताबिक ए face was एकने से fight करेगा and gentle भी है बट ingredient list देखके तो मुझे ऐसा नहीं लगता, इसलिए मैंने कहा था इसका नम प्लम क्रीन टी face was नहीं होना चाहिए था तो क्या होना चाहिए था, प्लम टटी face was loaded with bed chemical और दूसरी और good vibe में बहुत सारा natural ingredient है पर साथ ही में polysorway 20, pennexthanol, perfume and color भी है और इनका side effect है हमें पता ही है so ingredient wise good vibe plum से बहुत ज़्यादा बेटर है तो इसको मिलता है और एक point तो good vibe का total point हो गया 4 and plum का 0 बट फिर भी मैं good vibe को recommend नहीं कर सकती यार तेरी मुताबिक हम चलेंगे तो हम कुछ भी use नहीं कर पाएंगे अगर कुछ भी use करना है तो review देखने का क्या जरूरत है healthy skin से ज़्यादा अगर कुछ भी important है तो कर लो use मैंने रोख के थोड़े रखा है so दोस्तो आज इही तक पसंद आया हो तो like करना और step के product compare वीडियो के लिए चैनल को जरूर से subscribe कर लेना